हेलो बच्चों, कैसे हो सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का चैप्टर 28 जिसका नाम है ऑल अबाउट मनी, इसमें हमें जो क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं, जो हमें लेसन के आखिरी में जो हमें एक्सरसाइज दी गई वो हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के भी वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। ओके, तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं हम। इसमें देखो फर्स्ट क्या है आपको मीनिंग्स, मतलब शब्दार्थ आप बोल सकते हो। पहला क्या है? बार्टर। बार्टर मतलब क्या होता है? Exchange of one thing for another, मतलब कि एक चीज देना और उसके बदले कोई चीज लेना, ठीक है। पैसे देकर नहीं, सामान देकर। समझ लो आपके पास एक किलो आलू है, सामने वाले के पास एक किलो प्याज है, तो आपको अगर प्याज चाहिए तो आप उसे आलू दे दो, वो आपको प्याज दे देगा, तो इसको बोलते हैं बार्टर। सेकंड क्या? कॉरीज। कॉरीज मतलब क्या होता है? Small shiny shells that were used as money in the past in parts of Africa and Asia. क्या बोल रहे हैं कि छोटी सी चमकने वाली चीज शेल की जो पहले पैसे की जगह इस्तेमाल की जाती थी, कहाँ पे? अफ्रीका और एशिया में, ठीक है। ये हो गया हमारा पहला। अब क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। यहाँ पे क्या आपको write the answer to the following questions in one और टू वर्ड्स, एक या दो वर्ड में आपको इसका आंसर देना है। पहला क्या, what is the currency of United States. क्या बोल रहे हैं, जो यूनाइटेड स्टेट है उसकी करेंसी क्या है? तो आपका आंसर क्या, डॉलर। आपको तो पता है ना, सुना होगा अमेरिका की करेंसी क्या है, डॉलर है। ओके, सेकंड क्या, name any two things used as money in the past. क्या बोल रहे हैं, कोई ऐसे दो चीजों के नाम बताओ जो जिसको पैसे के पैसे की तरह यूज किया जाता था पहले के समय में। तो आपका क्या आंसर, शेल्स, कॉरीज। तो ये दो चीजें हैं, एक तो शेल है, एक कॉरीज है। ये दो चीजें हैं जिसको पहले पैसे के जैसा इस्तेमाल किया जाता था। कॉरीज क्या होता है, चमकीली छोटी सी चीज शेल जैसी रहती है वो। ओके, थर्ड क्या है, name two precious metals used as money in the past. क्या बोल रहे हैं, कोई ऐसे दो चीजों के नाम बताओ जो जिसको पैसे के पैसे की तरह यूज किया जाता था पहले के समय में। तो आपका क्या आंसर, शेल्स, कॉरीज। तो ये दो चीजें हैं, एक तो शेल है, एक कॉरीज है। ये दो चीजें हैं जिसको पहले पैसे के जैसा इस्तेमाल किया जाता था। कॉरीज क्या होता है, चमकीली छोटी सी चीज शेल जैसी रहती है वो। ओके, थर्ड क्या है, name two precious metals used as money in the past. क्या बोल क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि आपको दो प्रेशियस मेटल्स, कीमती मेटल आप बोल सकते हो, जिसको पहले के समय में पैसे जैसे यूज किया जाता था। तो आपका आंसर क्या है, गोल्ड और सिल्वर। आपने सुना होगा राजा महाराजा के टाइम पे गोल्ड के सिक्के, सोने के सिक्के और चांदी के सिक्के इस्तेमाल होते थे। ओके, तो वही यहाँ पे। अब देखो आगे क्या आपको फोर्थ में क्या है, where was paper money first used. अब क्या बोले कि पहली बार जो कागज का पैसा है वो कहाँ यूज किया गया था। आपका आंसर क्या है, चाइना। ठीक है, सबसे पहला जो देश है कागज को पैसों के जैसे यूज करने वाला वो क्या है, चाइना है।
फिफ्थ क्या है? वो प्रिंट्स करेंसी नोट्स क्या बोले कि जो करेंसी नोट्स रहती है, वो कौन प्रिंट करता है उसे? कौन छापता है? तो आपका आंसर क्या है? The government of a country मतलब कि जो भी उस देश की सरकार रहती है, वही छापती है उन पैसों को, और किसी को यह हक नहीं होता है, ठीक है? अब देखो यहाँ पे आपको क्या है? Question number three write a short note on money क्या बोले हमें पैसों के ऊपर एक छोटा सा शॉर्ट नोट लिखना है ओके तो क्या है देखो we need money to buy things and pay people their salaries क्या बोल रहे हैं? हमें कोई भी चीज़ खरीदनी है तो उसके लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है, या अगर किसी को पगार देनी हो तो भी पैसे की ज़रूरत पड़ती है। Today the money we use is in the form of coins notes but long ago people did not use coins और नोट्स क्या बोल रहे हैं? कि आज के समय में जो पैसा हम इस्तेमाल करते हैं वो या तो सिक्का या तो नोट के रूप में रहता है, लेकिन पहले के लोग ये जो सिक्का और नोट है ये नहीं इस्तेमाल करते थे। They exchange one thing for another क्या बोल रहे वो अगर उन्हें कोई चीज़ खरीदनी रहती थी तो वो उसके बदले कोई चीज़ देते थे और लेते थे, ठीक है? They gave grain cattle stones bricks of salt shells etcetera in return for things like clothes tools etcetera क्या बोले? वो क्या करते थे? वो समझ लो ग्रेन हो गया, कैट मतलब अनाज हो गया, उनके जो पालतू जानवर है, पत्थर है कुछ अलग टाइप के, ब्रिक्स है और शेल्स है, ये सब देते थे वो, और उसके बदले वो कपड़ा या तो कोई औजार, टूल ये सब खरीदते थे, ठीक है? तो ऐसे चलता था पहले के समय लेन देन. पहले पैसे नहीं थे तो ऐसे लोग एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ लेते थे। Then they began to use precious metals like gold, silver and copper. क्या बोल रहे हैं? फिर उसके बाद धीरे धीरे बाद में उन्होंने पैसे के रूप में जो प्रीशियस मेटल्स जो रहते हैं, मतलब कि जो कीमती मेटल्स रहते हैं, जैसे कि सोना हो गया, चांदी हो गया और तांबा हो गया, ये सारी चीज़ों को इस्तेमाल ये लोग करते थे, ठीक है? अब देखो आगे आपको क्या बोल रहे हैं वहीं पर, paper money was first use in China about one thousand years ago. क्या बोल रहे हैं? जो पेपर मनी है, जो कागज का पैसा है, वो चाइना में आज से हजार साल पहले इस्तेमाल किया गया था। Notes are printed by the government of a country. क्या बोल रहे हैं? जो नोट रहती है वो एक जो देश रहता है उसकी सरकार द्वारा छापा जाता है। No one else is allowed to print notes. क्या बोल रहे हैं? और किसी को ये हक नहीं है कि वो नोट छापे, सरकार के अलावा किसी को हक नहीं है। Different countries use different coins and notes and the money is known by different names. क्या बोले? अलग अलग देश अपने अलग अलग सिक्के और नोट रहते हैं वो इस्तेमाल करते हैं, और हर देश के जो करेंसी रहती है, जो पैसे रहते हैं, उसके अलग अलग नाम रहते हैं। In India we called it rupee, in the US they use dollars and in England pounds. क्या बोल रहे हैं? हमारा जो जो देश भारत है वहाँ पे जो यूज़ किया जाता है जो पैसा यूज़ किया जाता है यहाँ पे, उसको बोलते हैं हम रुपीज़ और यूएस में जो पैसा यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं डॉलर्स और इंग्लैंड के पैसों को बोलते हैं पाउंड्स ठीक है? We must use the notes carefully क्या बोले? हमें नोट्स को एकदम ध्यान से यूज़ करना चाहिए। We must not write the notes we must not write on the notes crumble them और damage them in any way क्या बोल रहे कि हमें जो हमारे पास नोट रहती है उसके ऊपर कुछ लिखना नहीं चाहिए, ना उनको क्रम्बल करना चाहिए, ना उसे कुछ भी फाड़ना या तो ऐसे डैमेज नहीं करना चाहिए, ठीक है? अच्छे से इस्तेमाल करना चाहिए। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पे आपको क्या दिया है? यहाँ पे आपको बोल रहे हैं look at the diagram on page 68 it is called a tree diagram because it has branches क्या बोल रहे हैं आपको? जो पेज नंबर 68 पर आपको डायग्राम दिया गया है, वो आप देखो। वो एक ट्री डायग्राम है। क्यों? क्योंकि उसमें ब्रांचेस है, ठीक है? आ, उसमें आप अगर देखोगे इसमें तो कैसे देखो एक लिखा हुआ है और इसके बाद देखो एरो करके ऐसे लाइन करके दूसरा लिखा हुआ है फिर उसके ऐसे लाइन करके तीसरा ब्लॉक में लिखा है तो इसको हम बोलते हैं ट्री डायग्राम ठीक है? Now read the following and draw tree diagram to show this information क्या बोले? अब जो यहाँ पे जो जानकारी दी गई है इसको रीड करो और उसी तरीके से आपको ट्री डायग्राम बनाकर लिखना है ठीक है? तो देखो यहाँ पे आपको दी गया है ये आपको रीड करना और लिखना है और और नीचे देखो आपको क्या दिया गया है। यहाँ पे आपको बोले find more topics from your environmental studies और mathematics text book for drawing tree diagram draw label the diagrams क्या बोल रहे हैं? कि आपको आपकी जो बुक है ईवीएस की बुक मैथ्स की बुक उसमें से कुछ जानकारी निकालनी है और ट्री डायग्राम आप बना सकते हो और लेबल भी कर सकते हो, ठीक है? तो ये वाला जो है मैं आपको करा देता हूँ, ठीक है? और बाकी अगर आपको ढूंढ कर लिखना है ईवीएस और मैथ्स की बुक से आप कर सकते हो, ओके? चलो, ये देखो यहाँ पे हम कैसे लिखेंगे। पहले हम इसे रीड कर लेते हैं, तब अच्छे से लिख पाएँगे। क्या things in our surroundings form two groups living things and non living things क्या बोले? जो भी चीज़ें हमारे आसपास है तो वो दो ग्रुप में बटी हुई है। एक तो लिविंग थिंग्स जो जीवित है, दूसरी नॉन लिविंग थिंग्स जो जीवित नहीं है, ठीक है? Living things are of two kinds plants and animals क्या बोल रहे हैं? जो जीवित चीज़ है, वो दो तरीके की है। एक तो प्लांट मतलब पेड़ है, दूसरा जानवर एनिमल है। There are two types of plants क्या बोले? प्लांट्स भी जो होते हैं, वो दो टाइप के होते हैं। क्या है? Flowering plants and non flowering plants मतलब कि एक ऐसा प्लांट जिसपे फ्लावर आता है, एक ऐसा प्लांट जिसपे फ्लावर नहीं आता है। If you consider animals we see that some animals lay eggs क्या बोले? अगर हम जानवरों की बात करें तो हम देखेंगे कि कुछ जानवर अंडा देते हैं। They are oviparous animals क्या बोले? उनको हम क्या बोलते हैं? ओविपेरस एनिमल बोलते हैं। Some animals give birth to their young ones क्या बोल रहे हैं? कि कुछ जानवर है जो अंडा नहीं देते, जो यंग वंस को मतलब कि डायरेक्ट जन्म देते हैं बच्चे को, ठीक है? They are viviparous animals और उनको हम क्या बोलते हैं? विविपेरस एनिमल बोलते हैं, ठीक है? तो अब इसका हमें ट्री डायग्राम बनाना है। तो हम पहले क्या कर सकते हैं? हम और सराउंडिंग लिख सकते हैं, उसमें लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स का एक ट्री ऐसे बना देंगे, दो ब्रांच निकालेंगे। फिर जो नॉन लिविंग थिंग्स है सॉरी जो लिविंग थिंग्स है, उसमें से हम दो ब्रांच निकाल के प्लांट और एनिमल लिख सकते हैं, ठीक है?
और उसके बाद देखो जो हमारा प्लांट रहेगा उसमें से दो ब्रांच हम निकाल के फ्लावरिंग नॉन फ्लावरिंग लिख सकते हैं। और एनिमल जो है उसमें से हम ब्रांच निकाल के एक को लिख लिख सकते हैं एनिमल ले एग्स और दूसरा वाला जो give birth to their young ones. इस तरीके से हम एक ट्री डायग्राम बना सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे कैसे बनाया है। यहाँ पे देखो कैसे किया है और सराउंडिंग है, हमारी सराउंडिंग में कैसे चीज़ें दिखती है, एक तो लिविंग थिंग एक नॉन लिविंग थिंग। तो यहाँ से ब्रांच निकलेगी लिविंग थिंग की, यहाँ से नॉन लिविंग थिंग की। अब लिविंग थिंग में भी दो टाइप के हैं, एक तो प्लांट है एक एनिमल है, तो दो ब्रांच बन गया प्लांट और एनिमल का। प्लांट में भी दो टाइप के प्लांट है, तो इसका ब्रांच बना देते हैं फ्लावरिंग नॉन फ्लावरिंग, ये दो ब्रांच आ गया। एनिमल में भी दो टाइप के हैं, दो, एक तो जो अंडा देते हैं, दूसरे जो बच्चा देते हैं, तो इसका दो ब्रांच बना, viviparous lay eggs, sorry oviparous lay eggs और viviparous give birth to the young ones. Okay, ये हो गया हमारा ट्री डायग्राम। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पे देखो आपको क्या बोल रहे हैं, make meaningful sentences from the following table. अब क्या बोल रहे हैं कि जो टेबल हमें दिया गया है इससे हमको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। उसके बाद क्या करना है आखिरी में, now try to join the sentence in two columns using first and second because. क्या बोल रहे हैं, हमें जो ये दो कॉलम है इसको ज्वाइन करके हमें नया सेंटेंस बनाना है और जो वर्ड ये दोनों को जोड़ेगा वो क्या रहेगा, because रहेगा। तो चलो करते हैं। ये देखो हमें ये दोनों को पहले ये वर्ड को जोड़ के मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है बट का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो चलो करते हैं। यहाँ पे देखो क्या है आपको, पहला हमें क्या दिया हुआ था, पहले हमें she was tired she finished her homework, तो हमें बट लगाना है बीच में। तो कैसे हम लिखेंगे, हम लिखेंगे she was tired but she finished her homework. तो इसी तरीके से आगे भी लिखना है। आगे देखो सेकंड क्या है आपको यहाँ पे, she wanted to buy a car she had no money. तो यहाँ पे हमें बट लगाना है बीच में, तो कैसे रहेगा, she wanted to buy a car but she had no money. Okay, third क्या है अभी आपको यहाँ पे देखो, थर्ड में he was angry he did not fight, तो इसके बीच में बट लगा देंगे तो क्या रहेगा, he was angry but he did not fight. यहाँ पे देखो आपका यहाँ पे he was angry but he did not fight. Okay, fourth क्या है आपका, देखो फोर्थ भी वैसे ही रहेगा। फोर्थ में he did not know the answer he did not copy his friend's answer, तो ये बीच में बट लग जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो, he did not know the answer but he did not copy his friend's answer. ठीक है, फिफ्थ क्या है देखो यहाँ पे आप अगर आप फिफ्थ देखोगे, they did not have money they lived happily, तो यहाँ पे बट लगाना है हमें बीच में, तो क्या रहेगा, they did not have have money but they lived happily. Last क्या है, he did not read the book he knew the story, तो कैसे आप लिखोगे बट लगा के बीच में, he did not read the story but he knew the story, sorry he did not read the book but he knew the story. Okay, तो देखो इसी तरीके का आपको यहाँ पे करना है, पूरा कंप्लीट है यहाँ पे। ठीक है, अब आखिरी में जो बोला है हमें कि अब वापस ये दोनों सेंटेंस को ज्वाइन करके बिकॉज लगा के लिखना है, लेकिन देखो यहाँ पे क्या है, हम हर किसी सेंटेंस के बीच में बिकॉज नहीं लगा सकते। क्या है, we can not join any of the sentences using and they will not make sense.
क्या बोल रहे हैं यहाँ पे देखो कि ये जो सेंटेंस है हम इनको ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि ये सेंस नहीं होगा, सेंस नहीं बनेगा सेंटेंस का। ओके, बिना मतलब का सेंटेंस बन जाएगा। We can use because only for the last sentence. क्या बोल रहे हैं कि हम सिर्फ लास्ट सेंटेंस में ही बिकॉज यूज कर सकते हैं। ओके, क्योंकि देखो अगर आप यहाँ से हम एक सेंटेंस उठाते हैं, they did not have money they lived happily, तो देखो अगर इसमें बिकॉज लगाओगे बीच में क्या है, they did not have money because they lived happily, sense नहीं बन रहा है ना इसके लिए। ये सारे सेंटेंस में वैसे ही है। तो आखिरी वाला देखो सिर्फ हम बना सकते हैं, he did not read the book because he knew the story, ये सही है। तो ऐसे आप आखिरी में यहाँ पे लिख सकते हो, he did not read the book because he knew the story. Okay, अब आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं। क्या है यहाँ पे हमारा, ask your parents और some other grown ups to show you some used notes. क्या बोले, आप अपने माता पिता या तो किसी बड़े से बोलो कि इस्तेमाल की हुई जो नोट है वो आपको दिखाए। ऑब्जर्व देम केयरफुली, और उसे आप ध्यान से देखो। Have they been used properly, क्या वो नोट अच्छे से इस्तेमाल की गई है। राइट योर ऑब्जर्वेशन, आपको अपना ऑब्जर्वेशन लिखना है इसमें। ओके, मतलब जो भी आपने नोटिस किया है, जो भी देखा वो लिखना है। तो आप कैसे लिखोगे, I asked my mother to show me a sum of notes of different denominations. क्या बोल रहे देखो यहाँ पे कि मैंने अपनी मम्मी से कुछ नोट दिखाने के लिए बोला तो उन्होंने अलग अलग नोट मुझे दिखाई। I found that none of them had been used properly. क्या बोल रहे कि मुझे ये जब मैंने नोट को देखा तो ये पता चला मुझे कि कोई भी नोट अच्छे से इस्तेमाल नहीं की गई है। Most of them had been folded many times. क्या बोल रहे कि इसमें से बहुत सारी नोट को बार बार फोल्ड किया गया, मोड़ा गया है। Some had stains on them, और कुछ कुछ पे तो दाग लगे हुए हैं। Some had numbers written in pen on them, और क्या बोले कुछ कुछ नोट पर तो पेन से नंबर भी लिखा हुआ है। सम वर इवन टॉर्न, और कुछ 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 जो नोट है वो फट चुकी है। My mother had try to keep them neatly in her purse but the damage could could be seen. क्या बोल रहे कि मेरी मम्मी ने ये ट्राई किया कि उसे अच्छे से अपने पर्स में रखे, लेकिन जो उस नोट को नुकसान पहुंचा, जो डैमेज है वो अच्छे से देखा जा सकता है। I think we all need some training on how to handle notes carefully. क्या बोल रहे हैं कि आ, मुझे लगता है कि हम हम में से हर किसी को ट्रेनिंग चाहिए कि नोट को कैसे इस्तेमाल करना है, क्योंकि लोग इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं इतने बुरे तरीके से कि नोट फट जाती है, या तो उस पर पेन से लिख देते हैं, या तो कुछ गिरा देते हैं। तो हमें अपनी जिम्मेदारी समझ के नोट को अच्छे से इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि वो किसी आगे किसी के पास जाए तो ऐसी हालत में नहीं रहे। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या है, आपको आखिरी क्वेश्चन क्या है, write an autobiography of a thousand rupee note in about eight to ten lines. क्या बोल रहे हैं, एक आपको ऑटोबायोग्राफी लिखना है एक नोट के ऊपर आठ से दस लाइन में। तो आप कैसे लिखोगे, देखो सबसे पहले आप लिखोगे, आपको स्टार्ट करना है, today I am thousand rupee note and command quite a lot respect in society. क्या बोल रहे हैं, अब देखो हज़ार रुपये की जो नोट, नोट है, क्या बोल रही है कि आज मैं एक हज़ार रुपये की नोट हूँ और जो सोसाइटी है, जो समाज है, उसमें मेरी बहुत इज्जत है, क्योंकि बड़ी नोट है ना हज़ार रुपये की, कोई भी देखता है अरे हज़ार रुपये की नोट है तो मतलब कैसे ज़्यादा पैसा है। छुट देखो छुट्टे भी नहीं मिलते, चेंज भी नहीं मिलते, हज़ार रुपये की नोट इतनी ज़्यादा रहती है।
ओके, आगे क्या, I am at present sitting comfortably in in the drawer of a jeweller. क्या और नोट क्या बोल रही है कि मैं अभी वर्तमान में एक ड्रॉअर में बैठी हुई हूँ आराम से, एक ज्वेलर के ड्रॉअर में। I was given along with hundreds of others like me to the jeweller in return of a diamond necklace by a very stylish lady. और देखो नोट क्या बोल रही है कि मैं दी गई थी इस ज्वेलर को, मेरे जैसे और भी आ, लोग थे मेरे साथ। नोट क्या बोली है, मैं जैसे हज़ार रुपए की नोट हूँ वैसे मेरे साथ और भी नोट दी गई थी इस ज्वेलर को एक नेकलेस के लिए जो एक स्टाइलिश लेडी ने खरीदा था। ठीक है, I remember I remember my early days. और देखो नोट क्या बोली है कि मुझे मेरे पुराने दिन याद है। I was originally a part of a tree. Note क्या बोल रही है, मैं पहले एक पेड़ का हिस्सा थी। I was cut down, मुझे काट दिया गया था। क्योंकि देखो आपने सुना होगा जो नोट रहती है वो पेड़ से बनती है, जो पेपर रहता है पेड़ को काट के बनाया जाता है। तो वही अब नोट अपनी एकदम जहाँ से नोट बॉर्न हुई, जहाँ से पैदा हुई है, अब वहाँ पे एकदम चली गई है कि पहले मैं एक पेड़ पे थी, मतलब पहले एक पेड़ थी, मुझे काट दिया गया। Process converted to paper and sent to the mint. और क्या वो नोट बोल रही है कि मुझे काट दिया गया, प्रोसेस किया गया और पेपर में कन्वर्ट किया गया और मुझे भेज दिया गया। ठीक है, मिंट देखो, मिंट क्या होता है, मिंट मतलब जहाँ पे नोट बनती है ना, नोट उसको बोलती है, उस जगह को। A lot of things were printed on me. और, और देखो ये नोट क्या बोल रही है कि उसके बाद जब मुझे पेपर बना के उस पे नोट बनाने वाली कंपनी में जो फैक्ट्री भेजा गया वहाँ पे, तो मेरे ऊपर बहुत सारी चीज़ें प्रिंट हुई। I was checked and rechecked and then sent amidst great security to a bank. और देखो नोट क्या बोल रही है कि उसके बाद जब मैं बन गई तो मुझे चेक किया गया, बार बार उस मुझे रीचेक किया गया। उसके बाद उसके बीच में क्या हुआ, मैं एक सिक्योरिटी बैंक के बैंक में भेज दी गई। आगे क्या देखो, the stylish lady took me from the bank and gave me to the jeweller where I now am whiling away my time. और देखो नोट क्या बोल रही है कि उसके बाद क्या हुआ, जो स्टाइलिश लेडी है जो वो आई बैंक में, मुझे बाहर निकाला और उस ज्वेलर, उस सोनार को दे दी जहाँ पे अभी मैं हूँ अपना टाइम पास करते हुए। I wonder what is my future. और नोट क्या बोली है कि मैं कल्पना कर रही हूँ, मैं सोच रही हूँ कि मेरा फ्यूचर, मेरा भविष्य क्या होगा, मैं किसके पास जाऊँगी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी इस नोट की ऑटोबायोग्राफी खत्म हो रही है। ठीक है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं आत्मकथा। ओके, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आप इसे अच्छे से पढ़ लो और जो भी आपको लर्न करना है लर्न कर लो इसमें, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स है। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.